Financial Gyaan क्यों ज़रूरी है? Why some financial Gyaan is important? You know, आजकल एक्चुअली आप देखते भी होगे बहुत सारे वीडियोस, फाइनेंशियल एक्सपर्ट्स घूम रहे भैया, इतना कुछ ज्ञान दे रहे हैं, ऐसे invest करो, ऐसे ट्रेड करो, ये अकाउंट खोलो। और कई बार लगता है यार मैं क्या करूँ इन सबका, मैं तो एक छोटी मोटी नौकरी है, मैं अपनी ज़िंदगी जी रहा हूँ, मेरे लिए इन सबका क्या मतलब है, या फिर मेरा तो इससे कोई कनेक्शन ही नहीं है, मैं तो एक ऑफिस में कहीं काम करता हूँ एज असिस्टेंट टू समवन, और I am just working in a call centre, और I am in a mobile shop, I don't know, और even if you am an engineer somewhere, मेरा क्या इसमें इतना फाइनेंशियल लिटरेसी। हाँ ठीक है, पैसे बचाने चाहिए, हाँ हाँ ठीक है ठीक है ठीक है, ओके हो गया। But why financial Gyaan is important for everyone, even for a writer? I will tell you, even for me why it's important, you know, क्योंकि ये क्या है ना कि पैसा जो चीज़ है ना दोस्त, बहुत ही ज़रूरी चीज़ है। ये तो आप मानोगे ज़रूरी चीज़ है, ये तो नहीं, आई नो बहुत लोग बोले और पैसे से सब कुछ नहीं मिलता, पैसे से हेल्थ नहीं मिलती। आई एग्री, आई एग्री भैया, सही कह रहा हूँ, पैसे से हेल्थ नहीं मिलती, हेल्थ का, हेल्थ के लिए काम करना पड़ता है। I I get that point, but that doesn't mean कि पैसा important नहीं है ना। पैसे से हेल्थ नहीं मिलती, फिर किसी ने ये भी कहा था कि हेल्थ से भी तो पैसा नहीं मिलता, कि मिल जाता है, बॉडी बना लेगा पैसे आ जाएंगे, ऐसा तो नहीं होगा ना। सो दो अलग अलग डिमेंशंस हैं, दो अलग अलग चीज़ें हैं लाइफ में जो चाहिए, हेल्थ भी चाहिए, पैसे भी चाहिए, लेकिन पैसा बहुत ज़रूरी चीज़ है। पैसे से आपको एक लाइफस्टाइल मिलता है, लग्जरी मिलती है, बेसिक नेसेसिटीज़, खाना पेट भरते हो आप पैसे से, स्कूल की फीस भरते हो, डॉक्टर के पैसे भरते हो, हर चीज़ के लिए पैसे चाहिए, है ना। तो वो पैसे को कैसे संभालना है, क्योंकि पैसा पेड़ों पे तो लगा नहीं हुआ कि जाके तोड़ लो, तो पैसा कमाना पड़ता है। तो पैसा कमाना और पैसे को बचाना और ठीक से इस्तेमाल करना बहुत ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि बड़ी मुश्किल चीज़ है पैसा कमाना, और वो पैसा आता भी है तो उसको कैसे संभालना है। कुछ लोगों के पास बहुत है दुनिया में, लेकिन मोस्ट लोगों के लिए पैसा कमाना is a struggle and they have to work very very hard to get the money. तो आपको अगर नॉलेज होगी तो ही आप कुछ कर सकते हो ना यार। अगर तुम्हारी नॉलेज ही नहीं है पैसे के मामले में, या तुम सोचते हो ये मेरे लिए तो ज़रूरी है नहीं भाई, मेरी लाइफ में तो इसका कोई रोल नहीं है, तो वो गलत है। जितने भी पैसे हों, चाहे आपके पास पाँच हज़ार रुपये हों या पाँच करोड़ रुपए हों, आपको उनको ठीक से संभालना आना चाहिए। आपका उसका इस्तेमाल, एक एक रुपया क्या ऐसे इस्तेमाल हो रहा है कि जो चीज़ें आपकी लाइफ में आपको चाहिए उसके इर्द गिर्द वो पैसा लगना चाहिए। और कैसे, जैसे अगर आपको लगता है कि अभी थोड़ी saving करनी है तो उसमें से कुछ saving होनी चाहिए। अगर आपको लगता है कि आपको अच्छा खाना ज़रूरी है तो अच्छा खाना भी आपको मिलना चाहिए। अगर आपको लगता है कि आपको बढ़िया पेन पेंसिल खरीदने हैं तो उसके लिए भी पैसा लगना चाहिए। मैं ये नहीं कह रहा कि खर्चा नहीं होना चाहिए, ये नहीं कह रहा कि पैसे नहीं खर्च हो, लेकिन फर्स्ट ऑफ ऑल पैसे के अराउंड ये सोच लो कि ये पैसे को संभालना बहुत ज़रूरी है। फिर सबसे पहला जो काम मैं कहूँगा पैसे के मामले में, अगर आपको कुछ भी नहीं और ज़्यादा शेयर मार्केट वगैरह तो बहुत दूर की बात है, सबसे पहले आपको बजट बनाना आना चाहिए। हर चीज़ का बजट होता है। आपको पता है महीने में कितने पैसे कमाते हो एग्जैक्टली? ओके, शायद ये फिर भी पता हो क्योंकि सैलरी लोगों को पता होती है। उसका सेकंड सवाल, आपको ये पता है कि महीने में आप कितना खर्चा करते हो एग्जैक्ट आपको पता है?
और क्यों नहीं पता है। आजकल पता है कितने ऐप्स आ गए हैं बजटिंग के लिए, आप देखोगे पचासों फ्री ऐप है, उसमें बस आपको सारा डालते जाना है कि आपने कितने कितने पैसे कहाँ खर्चे, आपको पता लग जाएगा महीने के एंड में, यार अरे यार इतने पैसे तो मैंने जोमेटो डिलीवरी में ही खर्च दिए, अगर ये खाना मैं घर पे बना लेता तो मेरे तो इतने पैसे बच जाते हैं। I mean I am just giving you one small example on how budgeting can help you understand कि आपकी, आपकी हैबिट्स क्या हैं, आप एग्जैक्टली क्या कर रहे हो, पैसा कैसे आप ऑप्टिमाइज कर सकते हो। तो सबसे पहला काम तो बजटिंग है, ठीक है। फिर उसके बाद बजटिंग करोगे तो उस बजट आपको बनाना आ गया कि, कि बजट बेसिकली कितना कमाया कितना खर्चा, तो जो कमाया माइनस खर्चा इज द saving. सो आप बजट इसलिए सीखोगे कि आप अपनी saving बेटर कर सको, अपनी saving मैक्सिमाइज कर लो। एक बार आपने saving कर ली, उसके बाद आपको समझ आना है कि ये saving को मैं कहाँ invest करूँ, ठीक है। अम, बहुत जगहें हैं, राइट, बैंक में है, एफडी है, आप सोना भी खरीद सकते हो, आप शेयर्स भी खरीद सकते हो, म्यूचुअल फंड भी खरीद सकते हो। ये मैं एक वीडियो में सब कुछ नहीं कवर कर सकता, बहुत सारे और हैं, और वो आपको, अम, समझना पड़ेगा कि आपको कैसे करना है, किस तरफ करना है, कि निवेश कैसे करना है, invest कैसे करना है। But you have to invest it. Property भी ले सकते हो, पर उसके लिए थोड़े ज़्यादा पैसे चाहिए होते हैं। बट अभी से saving और इन्वेस्टिंग की आदत डाल लो, जितने भी लो बेस पे हो, इट्स ओके। यू नो, पाँच हज़ार के भी म्यूचुअल फंड आते हैं, पाँच हज़ार के भी शेयर आते हैं, पाँच हज़ार की भी एफडी बनती है। So you can try and do that, you know. तो ये आपको एक लाइफ पूरी अपनी ऐसे बदलनी पड़ेगी कि मेरी लाइफ में कितना मैं कमाता हूँ, कितना खर्चता हूँ, और जो कितनी saving आती है और वो saving कैसे इकट्ठे होते जाते, कितनी बढ़ रही है और वो कितनी मैंने invest करी है, ये सब डेटा आपके पास होना चाहिए। और ये हवा माइंड में नहीं होना चाहिए, उसकी एक स्प्रेडशीट बनानी चाहिए आपको, जो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल होता है या गूगल शीट्स है, वो फ्री है, वहाँ पे बना लो, कहीं भी बना लो। और मैंने कहा ना कि खूब सारे ऐप्स भी है बजटिंग वगैरह के, तो उसमें आपको एक ट्रैक रखना कि आप अपनी चीज़ें कैसे कर रहे हो, दैट्स वेरी important. अगर आप नहीं करोगे ना तो वो बड़ी ईजिली पैसा ओवर स्पेंड हो जाता है, बड़ी ईजिली पैसे खर्च हो जाते हैं, ओवर स्पेंड हो जाता है। क्रे-, आजकल क्रेडिट कार्ड आ गया, मतलब जितना आपने कमाया उससे भी ज़्यादा भी आपको खर्चना अलाउड है, पर वो लोन बन जाता है, लोन विद इंटरेस्ट, वो तो सर पे बहुत बीमारी है। तो you don't want to get into those things, those traps. It's called credit card trap, credit card debt trap, things like that. So उसके लिए you have to have financial gyan. Don't think it's not cool, don't think it's for some you know that C A friend of mine, वो तो मुनीम जी करते हैं, मैं तो कूल हूँ यार, मैं तो ऑनलाइन शॉपिंग कर रहा हूँ। पागल ना बनो, ठीक है, it's stupid behaviour. You have to be responsible, you know, हर चीज़ की रिस्पॉन्स। खाना पड़ा है तो इतना खाते ही जाओगे, पेट ठूंस लोगे। इसी तरीके से पैसा पड़ा है तो इसका नहीं कि सारा खर्च ही दोगे, बर्बाद हो जाओगे, ऐसे तो नहीं कर सकते ना। सो यू नो, थोड़ी बहुत फाइनेंशियल लिटरेसी, फाइनेंशियल नॉलेज सबको चाहिए, चाहे आप बी कॉम स्टूडेंट हो या ना हो, एम बी ए ना हो ना हो, बिजनेस हो ना हो, whatever you are doing, you need to know some financial literacy. I have done it in my, I told you in the beginning कि एक राइटर के कैसे काम आते हैं, you know, I done full financial planning. मैं तो बैंक में था, तो before I became a writer मैंने पूरी financial planning की थी और आज भी करता रहता हूँ। It's, it's very important for me do that financial planning. So yeah, you also do that. And yeah, any tips how people can start, like how जिसको बिल्कुल ही हवा नहीं है फाइनेंशियल लिटरेसी की, मैंने कहा ना जैसे बजटिंग से सीखो, आप बताओ अगर आपके पास भी और कोई अच्छे आइडिया है तो प्लीज़ कमेंट्स में बताइए। And I love to know. Thanks for watching. Take care. Hi guys, thank you for watching this video. If you liked it, do like, subscribe, share and comment. And to invite me as a speaker at your event, please contact my team at the contacts here and also given in the description below. Take care.